बीते मई माह में 16 और 17 तारीख को Amravati शहर के दिग्गज नेता, खुद जिला अधिकारी और महानगर पालिका आयुक्त संजय निपाने की ओर से बहुत बड़ा श्रमदान विलुप्त हो चुके वडाली तालाब परिसर में चलाया गया था। वजह थी वडाली तालाब का गायब हो जाना। जी हाँ, वडाली तालाब में इतना गाल, गंदगी और कचरा जमा है कि वडाली तालाब में पानी ढूंढे से भी नहीं मिलता। उसी को लेकर बड़े जोर शोर, फोटो सेशन और मीडिया की मौजूदगी में महाश्रमदान चलाया गया था। बड़े बड़े अखबारों में हेडलाइन छपी थी कि कईयों ट्रक गाल वडाली तालाब से निकाल लिया गया है, लेकिन अब बारिश शुरू हो चुकी है। वडाली तालाब का हाल जस का तस बना हुआ है। एक बार फिर से अच्छी खासी बारिश होने के बावजूद वडाली तालाब में पानी नजर नहीं आ रहा, सिर्फ गाल और कचरा और गंदगी नजर आ रही है, इसके अतिरिक्त कुछ भी नजर नहीं आता। दूसरी ओर छतरी तालाब को देख सकते हैं, महानगर पालिका वहां पर सौंदर्यकरण का कार्य कर रही है। छतरी तालाब में बड़े-बड़े जेसीबी लगाकर लगभग 17 से 18 जेसीबी लगाकर तालाब के अंदर का गाल निकाला गया था। जब तक मोरम लगने की शुरुआत नहीं हो जाती उस वक्त तक खुदाई की गई थी और वह छतरी तालाब के चारों ही तरफ बाउंड्री लाइन बनाई जा रही है, जबकि इस पर वन्य प्रेमियों ने कई बार आपत्ति जताई है। लेकिन सूत्रों के मुताबिक विधायक रवि राणा और उनकी सांसद पत्नी नवनीत राणा की इसमें काफी दिलचस्पी है। वह छतरी तालाब को एक पर्यटन स्थल बनाना चाहते हैं, चाहे फिर वन्य जीवों को उससे कितनी भी तकलीफ क्यों ना हो। आपको बता दें कि कई वन्य प्राणी अपनी प्यास बुझाने के लिए छतरी तालाब पर आते हैं, लेकिन सौंदर्यकरण के बाद यह सिलसिला खत्म हो जाएगा। बड़ी मात्रा में जंगल की कटाई भी की जाएगी, जिसकी वजह से पर्यावरण जिसकी वजह से पर्यावरण भी खतरे में आएगा। आपको यह भी बता दें कि बीते दिनों जब वन्य मंत्री सुधीर मुनगंटीवार जिला के दौरे पर पहुंचे हुए थे तो कुछ वन्य प्रेमियों ने फाॅरेस्ट एक्ट और कई सारे नियमों का हवाला देते हुए वन्य मंत्री सुधीर मुनगंटीवार से इस निर्माण कार्य पर रोक लगाने की मांग की थी। वन मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने इस बात का संज्ञान लेते हुए तत्कालीन उस निर्माण कार्य पर रोक लगाई थी और जिला अधिकारी शैलेश नवाल से इस बाबत चर्चा भी की थी और पूछा था कि आखिर फाॅरेस्ट एक्ट की धज्जियां उड़ाते हुए यह निर्माण कार्य कैसे चल रहा है। कुछ दिनों तक कार्य रुका भी रहा, लेकिन स्थानीय अधिकारी और राजनेताओं की मिलीभगत की वजह से एक बार फिर से वह कार्य शुरू हो चुका है। जिस तरीके से छतरी तालाब का सौंदर्यीकरण किया जा रहा है, उसी तरीके से वडाली तालाब को खत्म करने की भी पुरजोर कोशिश की जा रही है। आपको यह भी याद दिला दें कि बीते कुछ दिनों पहले ही कांग्रेस युवा मोर्चा की ओर से अर्ध दफन आंदोलन भी वडाली तालाब को बचाने के लिए किया गया था।
लेकिन वडाली तालाब मानो कचरा घर बन चुका है और महानगर पालिका हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि जल्द से जल्द वडाली तालाब का नामो निशान Amravati शहर से ख़त्म हो जाए और वह एक इतिहास का हिस्सा बन जाए।